आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो जिस किसी भी पेरेंट के पास पास या किसी भी छात्र के पास यह वीडियो पहुँचे तो प्लीज़ वीडियो पूरा देखें। अगर आपने यह वीडियो पूरा देख लिया तो आप समझ जाएंगे कि आपने जो सपना देखा है अपने प्रति या जो पेरेंट देख रहे हैं अपने बच्चों के प्रति, वो सपना पूरा हो सकता है अगर आप सतत प्रयास करते रहेंगे। ऐसा मैंने क्यों कहा? तो प्रिय छात्रों, मैंने आज से 20 साल पहले एक सपना देखा था कि मैं एमबीबीएस डॉक्टर बनूं। मेरा एक सपना था प्रिय छात्रों कि मैं बड़ा होकर के बड़ा होकर के बच्चों एमबीबीएस डॉक्टर बनूं। क्या बनूं? एमबीबीएस डॉक्टर बनूं। तो प्रिय छात्रों, मैं नहीं बन पाया, इसके कई कारण हैं। उस समय इनकी जो कोचिंग लगती थी तो बारह हज़ार रुपये लगते थे एक विषय के, चार विषय होते थे। तो हमारे पास इतने पैसे नहीं थे कि हम सभी विषयों की कोचिंग लगा सकें। तो प्रिय छात्रों, फिर हमने क्या किया, फिर हमने क्या किया, फिर प्रिय छात्रों, जैसा कि आप सभी जानते हैं या नहीं जानते हैं तो वो समझें कि हमने 2000 में बारहवीं पास कर ली थी। 2000 में हमने बारहवीं पास कर ली थी। उसके आठ साल तक, माने 2008 तक, कब तक? 2008 तक हमने कुछ नहीं किया। हमने एक भी डिग्री, एक भी डिप्लोमा, एक भी कोर्स नहीं किया। कारण ये था कि उस समय हमारे पास इतने पैसे नहीं थे कि हम बीएससी कर सकें, बीए कर सकें, नहीं थे पैसे। अगर पैसे होते तो फिर मैं एमबीबीएस ही कर लेता। तो हमारा जो सपना था कि मैं एमबीबीएस बनूं, एमबीबीएस करूं, तो वो सपना कैसे पूरा होगा वो आप वीडियो में देखते चले। तो प्रिय छात्रों, और मैं यहाँ कहना चाहता हूँ, मैं अपने माता-पिता के चरणों में बारंबार नमन करता हूँ। मेरे माता-पिता बहुत अच्छे हैं, उनसे जो कुछ बना उनने हमें दिया, उनसे जो भी बन सका उन्होंने हमें दिया। तो मैं अपने माता-पिता के चरणों में नमन करता हूँ। तो प्रिय छात्रों, 2000 में हमने 12 पास कर ली थी, एमबीबीएस का सपना था, कोचिंग नहीं लगी तो ये परीक्षा में पास नहीं कर पाया। इस बीच में क्या हुआ, हमने ग्वालियर से साइंस कॉलेज से बीएससी का फॉर्म भरा, बीएससी का फॉर्म भरा, हमने फर्स्ट ईयर पास कर ली।
सेकेंड ईयर के हमारे पास बच्चों पैसे नहीं थे, पैसे नहीं थे तो हमने इसमें एडमिशन नहीं लिया। माने हमारी बीएससी फर्स्ट ईयर डिग्री जो पास की थी हमने, वो हमारी बर्बाद चली गई। ठीक है, कुछ नहीं किया हमने। इसके बाद 2008 में प्रिय छात्रों क्या हुआ, 2008 में प्रिय छात्रों हमने हमने एक फॉर्म भरा B A M S, bachelor of medicine and surgery. यह एक आयुर्वेदिक डिग्री होती है, साढ़े पाँच साल की होती है। जिसको पास कर लेते हैं तो जो लाभ इसमें मिलेंगे वही लाभ इसमें मिलते थे। जिसकी वेतन B A M S doctor की होती है उतनी ही वेतन एम बी बी एस की होती है। अंतर सिर्फ इतना है कि जो लोग बाग हैं वो इलाज कराने एम बी बी एस के पास जाते हैं, B A M S doctor के पास कम ही लोग इलाज कराने जाते हैं। ठीक है, हमारे कई दोस्त B A M S doctor हैं, मेडिकल ऑफिसर हैं, हम उनका नाम लेते हैं वो हमें भाई साहब कहते हैं। उसका कारण है, जब मैं बी ए एम एस कर रहा था तो कई छात्र हमारे पास हमारे पास आते थे कि सर हमें ये क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा है, ये क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा, समझा दो। तो प्रिय छात्रों, बी ए एम एस उस समय मैंने टॉप सेवन में रैंक बनाई थी B A M S first prof में, इसे प्रॉफ बोलते हैं बच्चों, इसे प्रॉफ बोलते हैं। सेकंड प्रॉफ आप एक, एक जो होता है डेढ़ साल का होता है बी ए एम एस का, तो जो सेकंड प्रॉफ था, तो प्रिय छात्रों उस समय भी हमारी जो फीस है हम नहीं भर पा रहे थे। हमारे पेरेंट को या जिन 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 छात्रों के पैसे जमा नहीं हुए थे B A M S college में, तो उनके पैसे नहीं भरे थे, तो उनके पेरेंट्स को बुलाया जा रहा था। तो प्रिय छात्रों, बड़े दुख की बात है कि हमारे पैसे नहीं भरे और हमको बी ए एम एस भी छोड़ना पड़ा। इसमें मेरे माता पिता का ऐसा कुछ नहीं है, उनसे जो बना उनने किया, मैं उनको उनके चरणों में नमन करता हूँ। तो सेकंड प्रॉफ प्रिय छात्रों, हमने इसका एग्ज़ाम भी हम देने वाले थे, लेकिन फीस ना होने के कारण हम सेकंड प्रॉफ का एग्ज़ाम नहीं दे पाए। तो बच्चों इसमें सिर्फ थर्ड प्रॉफ होते हैं बी एम एस में। इसके बाद आपको एक साल की इंटर्नशिप करनी होती है, तो उसमें आपको पैसे भी मिलते हैं और साढ़े पाँच साल की डिग्री हो जाती है, तो आप डॉक्टर बन जाते हैं। वही लाभ मिलते हैं जो एम बी बी एस में मिलते हैं, कोई भी अंतर नहीं है, एक भी रुपए का अंतर नहीं है। तो प्रिय छात्रों अब क्या होता है, इतनी सालें तो हमारी बर्बाद चली गई। तो प्रिय छात्रों पर अब देखते हैं अब क्या होता है इसमें। यहाँ पर <clears throat> तो हमने आपको क्या बताया कि हमने 2000 में हमने 12 पास कर ली थी और 2008 तक, 2008 आठ में हमने इस बीच में हमने कुछ भी नहीं किया, इस बीच में हमने कुछ भी नहीं किया, यहाँ से यहाँ तक हमने कुछ भी नहीं किया। बीएससी फ़र्स्ट ईयर की थी वो छोड़ दी हमने। तो 2008 में ये बीएमएस किया था हमने प्रिय छात्रों। अब प्रिय छात्रों 2008 में हमने शिक्षक का एग्ज़ाम दिया, परीक्षा दी, तो उसमें हमारे प्रिय छात्रों 200 में 200 में हमारे उसमें 200 में हमारे प्रिय छात्रों उसमें एक सौ अट्ठावन नंबर आए, इससे भी अधिक आए थे, ठीक है, एक सौ अट्ठावन पॉइंट में नंबर आए थे हमारे प्रिय छात्रों। तो इतने अच्छे नंबर थे कि मेरा हर तहसील में, हर ज़िले में पहले नंबर पर नाम था, हर तहसील में, क्योंकि 200 में एक सौ अट्ठावन अंक आना बहुत बड़ी बात होती है। तो प्रिय छात्रों, फिर अब हमारे पास पैसे आने शुरू हो गए, जो भी हमें रोज़गार मिल गया, जो भी हुआ, पैसे आने शुरू हो गए। तो फिर प्रिय छात्रों 2008 के बाद हमने क्या किया, तो समझो प्रिय छात्रों क्या किया, यहाँ सोचो 2000 से 2008 के बीच में हमने कुछ भी नहीं किया, ना कर पाए पैसे की कमी के कारण। तो प्रिय छात्रों 2008 के बाद देखिए क्या किया मैंने, अपने पैसों से फिर हमने प्रिय छात्रों डी एड किया, बी एड किया, एमएससी की, इसके पहले बीएससी होती है, लिख नहीं पाए, बीएससी की, एमए किया। और प्रिय छात्रों, और प्रिय छात्रों देखो यहाँ देखते जाएं आप, हमने फिर टीचर के एग्ज़ाम दिए, टीचर के हमने बच्चों एग्ज़ाम दिए, टीचर के हमने एग्ज़ाम दिए, वो भी हम आपको बताते चलते हैं। तो प्रिय छात्रों 2011 की बात है, 2011 की प्रिय छात्रों बात है, 2011 की बात है। 2011 में हमने बायोलॉजी से, बायोलॉजी से, बायोलॉजी से प्रिय छात्रों बॉट, इसे, इसे बोलते हैं जूलॉजी या बॉटनी, जो भी हो, हमने बॉटनी से दिया था। तो पूरे, पूरे एमपी में प्रिय छात्रों हमारी 21 बी रैंक आई थी, 21 बी रैंक आई थी पूरे एमपी में। मतलब हमसे सिर्फ 20 लड़के ही बायोलॉजी में पूरे होशियार थे पूरे एमपी में।
अब बात करो फिर सर आप वर्ग एक के टीचर क्यों नहीं बने? तो प्रिय छात्रों समझो आप, यहाँ हमने 2008 के बाद शुरू किया तो इस समय हमारी बीएससी क्या थी? फाइनल थी। तो इसमें कैसे लग सकते थे? लग तो सकते नहीं थे, लेकिन हमने एग्ज़ाम दिया था। माने नॉलेज की बात कर रहे हैं कि नॉलेज आपके पास होना चाहिए। और प्रिय छात्रों, फिर वर्ग दो का जो एग्ज़ाम होता है, सेकंड ग्रेड का एग्ज़ाम होता है, तो उसमें भी हमारे 250, 258 हमारी इसमें रैंक आई थी, 258 इसमें हमारी रैंक आई थी। और प्रिय छात्रों, फिर हमने दरोगा का भी एग्ज़ाम दिया 2015 में। 2015 में हमने दरोगा का एग्ज़ाम दिया, इसे सब इंस्पेक्टर बोलते हैं। तो सब इंस्पेक्टर में बच्चों बच्चों 200 में हमारे एक सौ सैंतालीस नंबर थे। प्रिय छात्रों, हम फिजिकल देने गए, दौड़ देखने गए, लेकिन हम दौड़ में पास नहीं हुए। हमारे छात्र, हमारे संघ के जो छात्र हैं आज वो टीआई हैं। हमारे कई दोस्त आज टीआई हैं, उन्होंने दौड़ निकाल थी, निकाल ली थी, हम दौड़ नहीं निकाल पाए। तो ऐसे जो छात्र हैं वीडियो देख रहे हैं, अगर आपका सपना है कि आप कुछ बनना चाहते हैं तो इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि जिस टीचर के पास अनुभव है वो आपको ज़्यादा अच्छा समझ सकता है। सब टीचर समझाते हैं, बिल्कुल सबको नमन है, लेकिन जिस टीचर ने परीक्षा पास की है तो उस परीक्षा के बारे में आपको वो बेहतर बता सकता है। तो प्रिय छात्रों, यहाँ पर आप देख <clears throat> देख रहे हैं कि हमने दरोगा की परीक्षा भी पास की। अभी 2021 चल रही है, तो 2021 में भी प्रिय छात्रों, 2021 में प्रिय छात्रों हमने एग्ज़ाम दिए, वर्ग एक का दिया, बॉटनी से दिया, इसमें भी हमारा चयन हुआ है, लिस्ट में नाम है, आप दतिया में देख सकते हैं, आप दतिया ज़िले में देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर भी हमने बच्चों जो फर्स्ट ग्रेड है, फर्स्ट ग्रेड है जिससे राजपत्र अधिकारी बनते हैं, जिसे लेक्चरर बोलते हैं बोलते हैं, तो वर्ग एक का एग्ज़ाम हमने यहाँ से पास कर लिया है बॉटनी से, अभी 2021 की बात है। और प्रिय छात्रों, जो पीएससी की परीक्षा होती है जिससे कलेक्टर बन, डिप्टी कलेक्टर बनते हैं, तो पीएससी की परीक्षा भी बच्चों हम प्री पास, प्री परीक्षा कई बार पास कर चुके हैं, कई बार पास कर चुके हैं। अब बात आती है, अगर आप मेंस पास कर लेते तो इंटरव्यू होता है, तो मेंस में हम पास नहीं हुए हैं, उसका कारण सुन लो।
मेंस की तैयारी के लिए कोचिंग पता है दो दो लाख रुपए कोचिंग के लगते हैं। किताबें भी आपके पास अच्छी होनी चाहिए। तो बच्चों, ये सत्य बात है कि हमारे पास इतने अभी पैसे नहीं हैं कि हम इतनी बड़ी कोचिंग लगा सकें और अच्छी अच्छी किताबें खरीद सकें। जिस दिन हमारे पास पैसे हो जाएंगे तो हम मेंस की किताबें खरीद लेंगे, फिर आपके आपके सामने रिजल्ट होगा। इससे डिप्टी कलेक्टर तक बनते हैं, ठीक है। तो प्रिय छात्रों, हम सपने की बात कर रहे थे कि हमारा जो सपना था कि हम एमबीबीएस डॉक्टर बने, हम एमबीबीएस डॉक्टर बने, तो यहाँ पर मैं कहना चाहता हूँ, यहाँ पर मैं कहना चाहता हूँ वो सपना हमारे बच्चे ने पूरा किया है। मेरे बच्चे को बहुत बहुत प्रेम, वो हमेशा खुश रहे, उसके जितने भी दुख हों सारे दूर हों, हमें मिले उसके दुख, हमारा बच्चा खुश रहे। तो उस मेरे बच्चे का अभी इस वर्ष पूरे ग्वालियर ज़िले में, पूरे ग्वालियर ज़िले में हो सकता है उसका फर्स्ट नंबर हो, हो सकता है, अभी ऐसा क्लियर नहीं हो पाता है इससे, लेकिन नंबर बहुत अच्छे हैं, फर्स्ट सेकंड आराम से आ सकता है वो, ठीक है। तो फर्स्ट फर्स्ट मान करके चल रहे हैं हम, जो हिंदी माध्यम के छात्र होते हैं, जो हिंदी माध्यम से उन्होंने बारहवीं पास की होती है, तो उनका सिलेक्शन, प्रिय छात्र, उनका सिलेक्शन जो है नीट में बड़ी मुश्किल से होता है। उनका सिलेक्शन जो नीट में बड़ी मुश्किल से होता है। मेरा बच्चा हिंदी मीडियम से था, इतने पैसे नहीं हैं कि उसको हम इंग्लिश मीडियम से में दाखिला दिला सकें या सकते थे। तो प्रिय छात्रों, तो उसका सिलेक्शन हुआ है, उसका चयन हुआ है हिंदी मीडियम से। अब वो बच्चों एमबीबीएस डॉक्टर बन जाएगा, अब वो बच्चों एमबीबीएस डॉक्टर बन जाएगा। तो बच्चों देखो, हमने जो आज 20 साल पहले सपना देखा था 2000 में, हम एमबीबीएस डॉक्टर नहीं बन पाए, हमारा बच्चा एमबीबीएस डॉक्टर बन गया। तो मेरे बच्चे को बहुत प्रेम, खुशी रहे, हमारा सपना यहाँ पूरा हुआ है। अब बात आती है, मेरे अभी लड़की भी है, मेरे अभी एक बालिका भी है, मेरी एक बच्ची भी है, तो वो अभी बारहवीं में है, वो अभी बारहवीं में है, तो वो उसको भी हम, उसको भी हम नीट ही पास कराएंगे, उसको भी हम डॉक्टर बनाएंगे। ये भी हमारा सपना है। अब ये सपना कैसे पूरा होगा, तो अभी तो बारहवीं में है। अभी हमने उससे कह दिया कि छात्र पीछे पड़े रहते हैं कि हमारी परसेंटेज बहुत अच्छी हो, बहुत अच्छी हो। तो मैं अपने बच्चियों से कहता हूँ, बच्चों से कहता हूँ कि आप परसेंट के पीछे मत भागो, पाँच परसेंट दस परसेंट हमें चलेगी, हम आपसे कुछ भी नहीं करेंगे, लेकिन आपके पास नॉलेज होना चाहिए, समझ होना चाहिए कि इस प्रश्न का उत्तर यह आया तो कैसे आया, ये समझ होनी चाहिए।
तो प्रिय छात्रों, हमारी लड़की अभी बारहवीं में है, आ, तो हमने अभी नीट के बारे में उससे कुछ नहीं कहा कि आप इसकी तैयारी करो, अभी आप बारहवीं की तैयारी करो, अगली साल आप देखेंगे संभवतः मेरी बच्ची का भी नीट में सिलेक्शन हो जाएगा, वो भी एक अच्छी महिला डॉक्टर बन जाएगी। तो प्रिय छात्रों, आप सपने देखो, उसके पूरा करने का सतत प्रयास करो। और प्रिय छात्रों, आपको हमसे जो कुछ भी चाहिए, हमारी जो भी हेल्प हो सकेगी, हम आपके लिए तत्पर हैं, हमेशा आपके लिए प्रयास करते रहेंगे, जो भी हमसे बन सकेगा हम आपके साथ हैं। तो प्रिय छात्रों, ये तो कम है, अभी बहुत ऐसी डिग्रियां हैं जो हमने आपको बताई नहीं हैं। तो प्रिय छात्रों, आशा करते हैं आपको बातें समझ में आई हैं। फिर कभी दोबारा फिर वीडियो में मिलती हैं, आपको और जानकारी हम बताएंगे, साझा करेंगे। तो मैं अपने माता-पिता को नमन करता हूं जिन्होंने हमें जन्म दिया। धन्यवाद।